आज भारतीय cricket team के सर्वश्रेष्ठ सितारे और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजे जा चुके पूर्व महान कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का जन्मदिन है। आज 39 वर्ष के हो गए हैं। उन्हें चाहने वाले और उनके प्रशंसक उन्हें प्यार से mahi और कैप्टन कूल भी कहते हैं। cricket में हेलीकॉप्टर शॉट मारने वाले धोनी का जन्म 7 जुलाई 1981 को रांची, jharkhand, तब के बिहार में हुआ था। अब इसे इत्तेफाक कहें या उनकी किस्मत कि उन्हें भारतीय cricket team में जो जर्सी मिली उसका नंबर भी साथ ही है। धोनी के जन्मदिन पर jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उन्हें बधाई दी। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि भारतीय cricket team को बुलंदियों तक ले जाने वाले jharkhand के गौरव महेंद्र सिंह धोनी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। साल 2004 में अंतर्राष्ट्रीय cricket में पदार्पण करने वाले धोनी बांग्लादेश के खिलाफ अपने पहले ही मैच में रनआउट हो गए थे। इसके बाद धोनी ने अपने आगे के cricket करियर के लिए काफ़ी संघर्ष किया और भारतीय cricket team में अपनी जगह कुछ इस तरह से पक्की कर ली कि वह इस team के एक खास खिलाड़ी और team की रीढ़ ही बन गए। इसके बाद धोनी को साल 2007 में भारतीय cricket team का कप्तान बना दिया गया। इसके बाद उन्होंने 2007 का T20 विश्व कप जिताकर अपने नाम को भारतीय cricket में सुनहरे अक्षरों में लिखवा डाला। तो वहीं 2008 में उन्हें टेस्ट की कप्तानी भी सौंप दी गई। इसके बाद साल 2011 में जब धोनी की कप्तानी में भारतीय team ने 28 सालों के बाद विश्व कप जीता तो वह भारत के सुपर हीरो बन गए। इंग्लैंड में 2013 में उनकी ही कप्तानी में भारतीय team ने चैंपियंस ट्रॉफी को अपने हाथों में उठाया। धोनी को उनके cricket करियर के दौरान कई पुरस्कार भी मिले, जिनमें साल 2007 में उन्हें भारत सरकार ने भारतीय खेलों में सर्वश्रेष्ठ राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया था। इसके बाद 2009 में भारत सरकार ने भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्मश्री से उन्हें नवाजा। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय cricket परिषद ने उन्हें लगातार 2 साल 2009 से 2011 तक के लिए साल के बेहतरीन एक दिवसीय खिलाड़ी के रूप में पुरस्कृत किया। वहीं 2018 में धोनी को भारत के तीसरे सर्वश्रेष्ठ नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। साल 2016 में धोनी के ऊपर एक भारतीय फिल्म भी बनी, जिसे भारत सहित दुनिया भर में काफ़ी पसंद किया गया। इस फिल्म में सुशांत सिंह राजपूत ने धोनी के किरदार को शानदार तरीके से निभाया, जिसके बाद कई लोग उन्हें धोनी के नाम से पुकारने लगे। धोनी को भारतीय सेना ने लेफ्टिनेंट जनरल की उपाधि से नवाजा हुआ है, जो कि गर्व की बात है। वहीं धोनी पिछले काफ़ी समय से cricket से दूर हैं। उन्होंने अपना आखिरी अंतर्राष्ट्रीय मैच 2019 के विश्व कप सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था। धोनी को बेहद ही करीब से जानने वाले कहते हैं कि उनमें अभी भी काफ़ी cricket बाकी है और भारतीय प्रशंसकों के अलावा दुनिया भर में उन्हें चाहने वाले अभी भी उन्हें cricket के मैदान में खेलते हुए देखना चाहते हैं। लेकिन यह फिलहाल अभी भी अनसुलझा सवाल बना हुआ है कि धोनी cricket के मैदान में वापसी करेंगे और अगर करेंगे तो आखिर कब करेंगे। वहीं Media Darbar भी उन्हें जन्मदिन की हार्दिक बधाई देता है और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता है। देश विदेश की ताज़ा खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।